मकर राशि वाले दोस्तों, वीडियो में वर्ष के अंतिम तीन माह october, november और december माह की बात करेंगे। ग्रह गोचरीय स्थिति क्या संकेत दे रही है, इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे। इस अवधि में फेस्टिवल सीजन भी है, इसलिए ग्रहों का सहयोग मिल जाए तो सोने पर सुहागे जैसा कार्य होगा। ग्रहों की शुभता फेस्टिवल सीजन में मौज करा देगी, समय को रंगीन बना देगी, हंसी खुशी प्रसन्नता पूर्वक समय व्यतीत हो जाएगा। फेस्टिवल सीजन में शनि की उतरती हुई साढ़े साती के साथ राजसिक ग्रहों शुक्र एवं बुध का शुभ गोचर महत्वपूर्ण रोल अदा करेगा, समय को खुशनुमा बना देगा। वीडियो में हर एक ग्रह की बात करेंगे, वीडियो महत्वपूर्ण रहने वाली है, वीडियो के अंत तक बने रहें। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Akshitastro Master में। मेरे मकर राशि वाले दोस्तों, कैसे हो दोस्तों? ब्रह्मांड में हमारे जीवन को सबसे अधिक प्रभावित करने वाला ग्रह शनि है, इसलिए शुरुआत शनि से करते हैं। शनि के तीन माह के इस सफर को डेढ़ डेढ़ माह के दो भागों में बांट दे तो अधिक बेहतर रहेगा, क्योंकि october से लेकर पंद्रह november तक शनि वक्री अवस्था में संचार करेगा, फिर पंद्रह november से लेकर december माह तक सीधी चाल चलेगा। इसलिए दोनों भागों में शनि के अलग-अलग परिणाम देखने को मिलेंगे। october से लेकर पंद्रह november तक शनि की उल्टी चाल से कहीं अधिक वक्र दृष्टि नकारात्मक ऊर्जा पैदा करेगी। इस अवधि में साढ़े साती के अंतिम दो चरणों के अशुभ परिणाम महसूस कर सकते हैं। खासकर पंद्रह november तक शनि का वक्र प्रभाव धन, वाणी, कुटुंब, सुख चैन, मन, मां, भूमि, भवन, वाहन, दंपत्य जीवन, मित्रों, बड़े भाई बहनों, पैतृक संपत्ति और करियर के संबंध में शुभ नहीं है। इसलिए पंद्रह november तक सतर्क बने रहें। अपने चेहरे, आंखों, दांतों और वाणी का भी खास ध्यान रखें। वाणी के दुरुपयोग से बचें। वाणी का दुरुपयोग बने बनाए कार्य बाधित कर सकता है। घर परिवार हो या कार्य क्षेत्र, वाणी का सोच विचार कर प्रयोग करें। वाणी के दुरुपयोग से मित्र भी शत्रुतापूर्ण व्यवहार करने पर उतारू हो सकते हैं। पारिवारिक जनों के साथ भी संबंधों में स्नेह और मधुरता में कोई कमी ना करें। खासकर माता जी के साथ तालमेल बनाए रखें। उनके स्वास्थ्य की भी नियमित रूप से जांच पड़ताल करवाते रहें। इस अवधि में धन का लेन देन सावधानी पूर्वक करें। आंखें बंद कर किसी पर विश्वास ना करें। धन उधार में देने से बचें। भीड़ भाड़ में वाहन सावधानी पूर्वक चलाएं।
फेस्टिवल सीजन में कोई नया वाहन लेने का सोच विचार बना रहे हैं तो 15 नवंबर के बाद लेना अधिक बेहतर रहेगा। 15 नवंबर को शनि की चाल में यू टर्न आएगा, उल्टी चाल से सीधा चलेगा। इस यू टर्न से आपके जीवन में भी सकारात्मक मोड़ आएगा। इस मोड़ पर हर तरफ से दिखाई दे रहे निराशा और चिंता के घनघोर बादल काफी हद तक साफ हो जाएंगे। अब शनि पीछे नहीं बल्कि आगे पराक्रम भाव की ओर बढ़ेगा। 15 नवंबर से लेकर दिसंबर माह तक उतरती हुई साढ़े साती उतार देगी जीवन में पेश आ रही चिंता और परेशानियों को। वक्र दृष्टियों से भी बहुत बड़ी राहत मिलेगी। मन में महसूस हो रही सुख शांति की कमी दूर हो जाएगी, सुख चैन जैसे फल मिलेंगे। पारिवारिक जनों और मित्रों के साथ चले आ रहे मन मुटाव दूर हो जाएंगे। माता जी के सुख, स्नेह, सहयोग, स्वास्थ्य और स्वभाव पर काफी सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। 15 नवंबर से लेकर दिसंबर माह तक शनि का सफर महत्वपूर्ण रहेगा। भूमि, भवन और वाहन से संबंधित चिंता परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। ससुराल पक्ष के साथ संबंधों में स्नेह और मधुरता का भाव पैदा होगा। मन स्थान पर शनि की वक्र दृष्टि मन को अधिक विचलित कर रही थी। सब कुछ होते हुए भी मन में कुछ ना कुछ चल रहा था, पूर्ण रूप से संतुष्ट दिखाई नहीं दे रहे थे। अब मन में प्रसन्नता की अनुभूति करेंगे। व्यर्थ की चिंता, परेशानी और अनावश्यक मानसिक अशांति जैसी स्थिति से बाहर आएंगे। धन भाव पर शनि की सीधी चाल से धन की स्थिति भी मजबूत बनेगी। धन भाव पर शनि की वक्र स्थिति के परिणाम स्वरूप एक हाथ से धन आ रहा था तो दूसरे हाथ से निकल भी जा रहा था। अब 15 नवंबर के बाद धन के आवागमन में तेजी आएगी। व्यर्थ के खर्चों पर लगाम लगेगी, बचत करने में सफल रहेंगे। कुल मिलाकर 15 नवंबर से लेकर दिसंबर माह तक शनि का यह डेढ़ माह का सफर अधिक सकारात्मक रहेगा। यह सफर उतरती हुई साढ़े साती में माना जाएगा। इस सफर में अपना कर्म करते जाएं, बाकी सब कर्म फलदाता शनि पर छोड़ दें। बात करें देवताओं के गुरु बृहस्पति की तो आजकल गुरु आपकी राशि के पंचम भाव पर संचार कर रहा है। पंचम भाव पर गुरु के बेहतरीन परिणाम देखने को मिलते हैं। 9 अक्टूबर से लेकर दिसंबर माह तक गुरु वक्री अवस्था में संचार करेगा। गुरु का वक्र अवस्था में संचार शुभता में वृद्धि करेगा। मकर राशि वाले वह दोस्त जिन्हें गुरुदेव के शुभ गोचर का अभी तक कोई लाभ नहीं मिला है, वह चिंता मुक्त हो जाएं। वक्र अवस्था में गुरु उनको मायूस नहीं करेगा। गुरु की मजबूत स्थिति भाग्य, धन, धान्य, सुख, शांति, समृद्धि और स्वास्थ्य प्रदान करेगी। फेस्टिवल सीजन को सुखमय और आनंदमय बना देगी। इन तीनों माह भाग्य की प्रबल शक्ति प्राप्त होगी। आर्थिक उन्नति, लाभ और सफलता को बल मिलेगा। व्यापारी दोस्तों के लिए भी विशेष रूप से समय लाभप्रद रहेगा। 9 अक्टूबर से लेकर दिसंबर माह तक का समय विद्यार्थियों, प्रेमियों, संतान क्षेत्र और निवेश कार्यों से जुड़े दोस्तों के लिए भी लाभप्रद बना रहेगा। इस अवधि में विद्यार्थी शिक्षा, अनुसंधान क्षेत्र और प्रतियोगी परीक्षाओं में बहुत अच्छा कार्य करेंगे। संतान क्षेत्र से पेश आ रही चिंता परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। दिसंबर माह तक गुरु के वक्री अवस्था में संचार से संतान क्षेत्र से कोई सुखद समाचार प्राप्त हो सकता है। संतान से संबंधित अधूरे पड़े कार्य पूर्ण होंगे। गुरु की मजबूत स्थिति प्रेमियों के प्रेम जीवन को भी मधुर, मजबूत और पक्के रूप से स्थापित करेगी। प्रेमियों का प्रेम जीवन नई ऊंचाइयों को पार करेगा। फेस्टिवल सीजन में निवेश कार्य से जुड़े दोस्तों को भी अच्छे खासे मुनाफे के संकेत मिल रहे हैं। विद्यार्थी, प्रेमी, संतान क्षेत्र और निवेश कार्य से जुड़े दोस्त अभी वीडियो में बने रहें, क्योंकि गुरु पंचम भाव पर संचार कर रहा है तो पंचम भाव का स्वामी शुक्र है। शुक्र का शुभ अशुभ गोचर भी शिक्षा, प्रेम संबंधों, संतान क्षेत्र, निवेश कार्यों और करियर के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण रहेगा। इसमें कोई संदेह नहीं है। अक्टूबर से लेकर दिसंबर माह तक गुरु का सुख एवं सहयोग आपके साथ बना रहेगा। बात करें शुक्र के सफर की तो आपकी राशि के लिए शुक्र पंचम भाव के साथ साथ कर्म भाव का स्वामी भी है, इसलिए करियर के दृष्टिकोण से भी शुक्र का गोचर महत्वपूर्ण रहेगा। अक्टूबर माह से शुक्र की शुरुआत अत्यधिक उत्तम रहने वाली है। एक अक्टूबर से लेकर तेरह अक्टूबर तक शुक्र कर्म भाव अपने भाव पर संचार कर मालव्या नामक पंच महापुरुष राजयोग का निर्माण करेगा। कार्य क्षेत्र में आप अपनी बौद्धिक योग्यता और क्रिएटिविटी के बल पर बहुत अच्छा कार्य करेंगे। आपके कार्यों की प्रशंसा होगी। शुक्र की मजबूत स्थिति विद्यार्थियों को भी सफलता प्रदान करेगी। तेरह अक्टूबर से लेकर सात नवंबर तक शुक्र लाभ पर संचार करेगा, जो फेस्टिवल सीजन को भी लाभप्रद बना देगा। भोग विलास, लग्जरी लाइफ और भौतिक सुखों के कारक शुक्र की शुभता से फेस्टिवल सीजन में लग्जरी गैजेट्स, महंगे फोन, आईफोन, कीमती वस्त्र, वाहन या अन्य सुख साधनों में वृद्धि हो सकती है। स्त्री पक्ष के माध्यम से लाभ के योग बनेंगे। मित्रों के साथ संबंधों में स्नेह और मधुरता का भाव पैदा होगा। हर प्रकार के सुखों के कारक शुक्र का लाभ पर संचार विभिन्न प्रकार के सुखों का आनंद प्रदान करेगा। शुक्र की पंचम भाव अपने भाव पर दृष्टि और गुरु के साथ दृष्टि संबंध शुभता को चार चांद लगा देगा, सोने पर सुहागे जैसा कार्य करेगा। इस अवधि में प्रेमी प्रेम संबंधों के मोर्चे पर आनंद, रोमांच और प्रसन्नता की अनुभूति करेंगे। प्रयास करने से सिंगल दोस्तों के सूने पड़े प्रेम जीवन में भी बहार आ सकती है। मनपसंद साथी का प्रेम जीवन में आगमन हो सकता है। संतान के संबंध में स्नेह और मधुरता का भाव पैदा होगा। संतान के इच्छुक नवदंपतियों की इच्छा पूर्ण होगी। निवेश कार्यों और शेयर बाजार से जुड़े दोस्तों को भी समय की शुभता प्रसन्न कर देगी। करियर में पदोन्नति के अवसर मिलेंगे। फेस्टिवल सीजन में स्त्रियों से संबंधित वस्तुओं का कार्य व्यापार करने वाले व्यापारी दोस्तों की पांचों नहीं दसों उंगलियां घी में रहेंगी। कुल मिलाकर सात नवंबर तक शुक्र की शुभता मौज करा देगी। सात नवंबर से लेकर दो दिसंबर तक शुक्र व्यय भाव पर संचार करेगा। यह भाव खर्चों से संबंधित है। शुक्र के व्यय भाव पर संचार से आप लग्जरी गैजेट्स, महंगे रत्न, फोन, कीमती वस्त्र, वाहन, संतान, प्रेम संबंधों या अन्य सुख साधनों पर खर्चा वगैरह कर सकते हैं। प्रेमी अपने प्रेमी जन पर अच्छा खासा खर्चा करते हुए दिखाई देंगे। प्रेमी जन के साथ घूमने फिरने, मस्ती करने और यात्रा करने के अवसर मिलेंगे। प्रेमी जन के साथ अच्छा समय व्यतीत करेंगे। दिसंबर माह में दो दिसंबर के बाद शुक्र प्रथम भाव अर्थात आपकी राशि में संचार करेगा। राशि पर भी शुक्र के बेहतरीन परिणाम देखने को मिलते हैं। सौंदर्य कारक शुक्र का राशि पर संचार आपके सौंदर्य और व्यक्तित्व में निखार पैदा करेगा, चुंबकीय आकर्षण का स्वामी बनाएगा। आप भी अपने सौंदर्य को लेकर जागरूक दिखाई देंगे। कुल मिलाकर फेस्टिवल सीजन में शुक्र की शुभता समय को रंगीन बना देगी। बात करें दूसरे राजसिक ग्रह बुध की, तो बुद्धि, वाणी और व्यापार कारक बुध का शुभ गोचर भी फेस्टिवल सीजन को महत्वपूर्ण बना देगा। आपकी राशि के लिए बुध भाग्यभाव का स्वामी भी है। अक्टूबर माह से बुध भाग्यभाव अपने भाव से सफर शुरू करेगा। बुध की शुरुआत भाग्यवर्धक साबित होगी। अक्टूबर से लेकर दिसंबर माह तक बुध की शुरुआत अच्छी तो अंत भी बहुत अच्छा रहेगा। 10 अक्टूबर को बुध राशि परिवर्तन कर आपकी राशि के कर्म भाव में प्रवेश कर जाएगा। इस भाव पर भी बुध के बेहतरीन परिणाम देखने को मिलते हैं। भाग्य और कर्म दोनों के सुख एवं सहयोग में वृद्धि होगी। आप अपने बुद्धि बल से कार्य क्षेत्र में पेश आ रही परेशानियों को सरलता से दूर कर लेंगे। बौद्धिक क्षेत्रों से जुड़े दोस्तों को बुध की इस स्थिति का बहुत लाभ मिलेगा। 29 अक्टूबर को बुध राशि परिवर्तन कर लाभ भाव में प्रवेश कर जाएगा। अब 29 अक्टूबर से लेकर दिसंबर माह तक बुध लाभ भाव पर ही मोर्चा संभाल लेगा। बुध का लाभ भाव पर संचार आय और लाभ की स्थिति को मजबूती प्रदान करेगा। बुध का लाभ भाव पर गोचर अत्यधिक लाभप्रद रहेगा। बुद्धि, वाणी और व्यापार के माध्यम से प्रचुर मात्रा में धन लाभ के योग बनेंगे। व्यापार कारक बुध का लाभ भाव पर संचार फेस्टिवल सीजन में व्यापारी दोस्तों को भी प्रसन्न कर देगा। व्यापार में विस्तार के अनुकूल अवसर मिलेंगे। व्यापार में विस्तार के लिए आपको अपने बुद्धि बल के साथ साथ भाग्य का भी सहयोग मिलेगा। मित्रों के माध्यम से लाभ के अवसर पैदा होंगे। मित्र तो क्या शत्रु भी लाभ देकर जाएंगे। कुल मिलाकर फेस्टिवल सीजन में दोनों राजसिक ग्रहों शुक्र और बुध का सहयोग महत्वपूर्ण और लाभप्रद साबित होगा। बात करें ग्रहों के राजा प्रतापी सूर्य की तो अक्टूबर माह में सूर्य भी भाग्य भाव से अपना सफर शुरू करेगा। 17 अक्टूबर से लेकर 15 दिसंबर तक सूर्य का संचार यश, पद, प्रतिष्ठा और पदोन्नति के अनुकूल अवसर प्रदान करेगा। 17 अक्टूबर से लेकर 16 नवंबर तक सूर्य कर्म भाव पर संचार करेगा। इस भाव पर सूर्य के अत्यधिक उत्तम फल देखने को मिलते हैं। मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होती है। लेकिन कर्म भाव पर सूर्य अपनी नीच राशि पर संचार करेगा। इससे कार्य क्षेत्र में आपसे विरोधाभास रखने वाले और शत्रुतापूर्ण व्यवहार करने वाले षड्यंत्र रचने में भी सक्रिय रहेंगे। वह आपके मान सम्मान में कमी करने और टांग खींचने के पुरजोर प्रयत्न कर सकते हैं। इसलिए विरोधियों से दूरी बनाकर रखें। नौकरी पेशा दोस्त उच्च अधिकारी वर्ग के साथ व्यर्थ में ना उलझे।
16 नवंबर को सूर्य की स्थिति महत्वपूर्ण के साथ साथ लाभप्रद भी बन जाएगी, जो हर कार्य में लाभ प्रदान करेगी, क्योंकि 16 नवंबर को सूर्य राशि परिवर्तन कर लाभ भाव में प्रवेश कर जाएगा। सरकार, राज्य, उच्च पदवी, मान सम्मान, पिता और आरोग्य कारक सूर्य का लाभ भाव पर संचार हर प्रकार से लाभप्रद रहेगा। विभिन्न प्रकार के लाभ प्रदान करेगा। व्यापारी दोस्तों को सरकारी नीतियों से लाभ के मौके मिलेंगे। सरकार और पिता के माध्यम से लाभ होगा। नौकरी पेशा दोस्तों को पदोन्नति के अनुकूल अवसर मिलेंगे। उच्च अधिकारी वर्ग के साथ मित्रतापूर्ण संबंध बनेंगे। वह भी सहयोग करने के लिए तत्पर रहेंगे। सरकार या सरकारी टेंडर से जुड़ा कोई कार्य करना है तो 16 नवंबर से लेकर 15 दिसंबर तक करना अत्यधिक लाभप्रद रहेगा। इस समय मित्रों पर भी आपका वर्चस्व बढ़ेगा। 15 दिसंबर को सूर्य राशि परिवर्तन कर व्यय भाव में प्रवेश कर जाएगा। अब सूर्य के मिले जुले परिणाम देखने को मिलेंगे। बात करें साहसी और पराक्रमी मंगल की तो अक्टूबर माह के शुरुआती 20 दिन मंगल के संबंध में अत्यधिक महत्वपूर्ण रहेंगे, क्योंकि 20 अक्टूबर तक मंगल शत्रु स्थान पर मोर्चा संभालेगा। आक्रामक, क्रोधी, लड़ाकू और गर्म ग्रह मंगल का शत्रु स्थान पर संचार शत्रु नाशक का कार्य करेगा। रोग, ऋण और शत्रुओं से मुक्ति दिलाएगा। मंगल के क्रोध की अग्नि आपके शत्रुओं पर प्रलय बनकर बरसेगी। शत्रुओं को जड़ से उखाड़ फेंकने का कार्य करेगी। लेकिन 20 अक्टूबर से लेकर दिसंबर माह तक मंगल सप्तम भाव और अपनी नीच राशि पर संचार करेगा। इस अवधि में मंगल मार्गी और वक्री अवस्था में संचार करेगा। अब मंगल के क्रोध की अग्नि पति पत्नी में क्रोध का भाव पैदा करेगी। इसलिए 20 अक्टूबर के बाद दाम्पत्य जीवन में छोटी छोटी बातों को तूल देने से बचें, परस्पर तालमेल बनाए रखें, क्रोध को दाम्पत्य सुख शांति पर हावी ना होने दें। मंगल जनित जोश और ऊर्जा शक्ति का उचित लाभ उठाएं। व्यर्थ के वाद विवाद और लड़ाई झगड़े में बर्बाद ना करें। इन तीनों माह में राहु केतु की यथास्थिति बनी रहेगी। राहु का पराक्रम भाव पर संचार आपके हौसलों को बुलंद बनाए रखेगा। साहस, पराक्रम और आत्मविश्वास का स्तर अत्यधिक मजबूत देखने को मिलेगा। राहु पूर्ण रूप से आपके सहयोग में खड़ा है, इसलिए चिंता मुक्त हो जाएं। राहु जिसे तारे उसे कौन मारे। राहु आपके मनोबल को उच्च कर जीवन में आगे बढ़ने और कुछ नया करने के लिए उत्साहित और प्रेरित करेगा। उधर भाग्यवा पर केतु का संचार अकस्मात से भाग्य को जगाने का कार्य करेगा। कुल मिलाकर लंबे समय से पनौती के कारणवश आपको काफी दुख, दर्द और दरिद्रता जैसी स्थिति से गुजरना पड़ा है। अब उन सब चिंता और परेशानियों के अंत का समय निकट है। इन तीनों माह में ग्रहों का शुभ गोचर काफी हद तक विघ्न, बाधा और विपत्तियों का नाश कर जीवन को सुखमय बना देगा। जाते जाते कमेंट बॉक्स में कर्मफलदाता शनि और गुरुदेव की जय जयकार करते जाएं। साथ में लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें।